नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का एक नए मेले में। जी हाँ, गाड़ियों का मेला, क्योंकि यहाँ पर रोज़ाना कोई ना कोई नई गाड़ी लॉन्च हो रही है, फिर वो चाहे स्कॉर्पियो एन हो या मारुति सुजुकी ब्रीजा हो। अब एक और नई गाड़ी लॉन्च हो रही है जो कि है टोयोटा की अर्बन क्रूज़र हाई राइडर। ये एक नई गाड़ी है टोयोटा की तरफ से जो कि फुल्ली हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आपको मिलेगी। और आज की वीडियो में हम ये पूरी गाड़ी को डिटेलिंग में रिव्यू करेंगे। तो अभी तो ये गाड़ी सिर्फ और सिर्फ ग्लोबल में डेब्यू की गई है, लेकिन बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, बहुत ज़्यादा क्या फुल चांस हैं इसके इंडिया में लॉन्च होने के, क्योंकि यहाँ पर टोयोटा वालों ने पूरा एक्सप्लेन किया गया था कि यहाँ पर इंडिया में भी ये बहुत ज़्यादा डिमांड में रहने वाली है, बहुत ही जल्दी ये लॉन्च होने वाली है इंडिया में भी। तो उसके लिए हमें इसमें डिटेलिंग में रिव्यू तो करना ही पड़ेगा आप लोगों को एक बेटर चॉइस देने के लिए। इस गाड़ी में सिर्फ और सिर्फ टोयोटा ने ही काम नहीं किया, बल्कि मारुति सुजुकी और टोयोटा दोनों ने कॉम्बिनेशन में काम किया है, जहां पर आपको बहुत ज़्यादा हाइलाइट्स मिलेंगे। इसमें मारुति के बहुत सारे फीचर्स मिलेंगे, बहुत ज़्यादा आपको जुड़े हुए उससे कुछ डिज़ाइंस भी मिलेंगे इस गाड़ी में। तो शुरुआत करते हैं हमारी वीडियो की, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, ऐसी वीडियोज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक भी करते रहना, समय समय पर आपको वीडियो मिलती रहेंगी। अगर हम इसके डिज़ाइन से शुरुआत करें तो इस बात में कोई शक नहीं है कि इसका डिज़ाइन बहुत ज़्यादा ट्रेंडी रखा गया है, जैसे कि आपको टाटा पंच और टाटा हैरियर में देखने को मिल जाता है फ्रंट लुक से, क्योंकि यहाँ पर आपको फ्रंट में ऊपर की तरफ डी आर एल्स मिल जाती हैं और नीचे की तरफ लाइट्स का पूरा सेटअप मिल जाता है। शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट लुक से। तो इसकी ग्रिल अगर आप देखें तो आपको दूर से लगेगा कि ये कार्बन फाइबर की फिनिशिंग के साथ आपको मिलेगी, लेकिन रियलिटी में ये पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ आपको मिलेगी, जिसमें कुछ टेक्सचर भी दिया गया है। बात करें इसके डीआरएल की, तो डीआरएल आपको दो सेपरेट पार्ट्स में मिलेगा, जो सेपरेट कर रहा है इसे क्रोम की लाइनिंग, जो कि आपको टोयोटा के लोगों के साथ कनेक्टेड मिलेगी। तो यहाँ पर अगर नीचे की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको लाइट्स मिल जाएंगी, जिसमें आपको फुल्ली एलईडी सेटअप मिल जाएगा और आपको क्रोम की आउटर लाइन भी इसमें देखने को मिल जाएगी। सिंगल प्रोजेक्टर आपको इसमें दिया गया है जो कि लो एंड हाई दोनों बीम का काम करेगा। बात करें इसकी सेकंड ग्रिल की, जहाँ से इंजन ठंडा रहेगा, जहाँ पर इंजन को हवा मिलती रहेगी, वहाँ पर आपको एक 360 डिग्री कैमरा भी देखने को मिल जाएगा जो फ्रंट कैमरा का काम करेगा। फ्रंट लुक आपको टोटली कुछ ऐसी देखने को इसमें मिलेगी, जहाँ पर स्किड प्लेट भी बहुत शानदार लग रही है। साइड लुक की बात करें तो आपको सबसे ज़्यादा मेन अट्रैक्शन जो है इसका अलॉय व्हील का लग रहा है, जो कि dual tone diamond cut 17 inches का आपको मिलेगा विद अपोलो टायर। साइड में बॉडी क्लैडिंग आपको जीप कंपस के जैसी मिलेगी, यानी कि थोड़ी बॉक्सी टाइप की मिलेगी। फुल साइड लुक आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जो कि काफ़ी लंबी लग रही है। साइड में आपको A pillar piano black finishing के साथ में मिलेगा, पूरी रूफ आपको पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ में मिलेगी। बी पिलर आपको मैट ब्लैक फिनिशिंग में मिलेगा और सी पिलर आपको बॉडी कलर और रूफ कलर के साथ में मिलेगा, यानी कि डुअल टोन। बात करें इसके रियर साइड की तो आपको सी शेप में टेल लैम्प मिलेगी, जो कि काफ़ी थिन सी है, और नीचे की तरफ आपको इसमें indicator, reflector and reverse lamp आपको इसमें मिलेगा।
साइड में आपको इसमें हाइब्रिड की बैचिंग भी मिलेगी और ये वी वेरिएंट है तो इसमें वी की बैचिंग मिलेगी। लेफ्ट साइड में आपको अर्बन क्रूजर हाई राइडर की बैचिंग मिलेगी। ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको शार्क फिन एंटीना मिल जाएगा और आपको रूफ रेल मिल जाएगी ऊपर की तरफ। इंटीरियर की बात करें तो हम सबसे पहले इसके बूट की बात कर लेते हैं। बूट आपको इसमें इसमें ज़्यादा डीप नहीं मिलेगा, हेलोजन आपको इसमें बल्ब मिल जाएगा और जो रियर सीट्स मिल जाएंगी आपको वो सिक्सटी फोर्टी के स्प्लिट में मिल जाएंगी। और अगर हम बात करें स्पेयर व्हील की तो वो आपको नीचे की साइड मिल जाएगा। बात करें सेकंड रो की तो आपको पूरा इंटीरियर डुअल टोन में मिलेगा ब्राउन एंड ब्लैक के कॉम्बिनेशन के साथ। डोर हैंडल के पास आपको सिल्वर की फिनिशिंग मिल जाएगी और जो डोर हैंडल रहेगा वो विटारा ब्रीजा जैसा आपको मिलेगा सेम। और आपको जो पावर विंडो मिलेगी वो एल्यूमिनेटेड नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ पियानो ब्लैक फिनिशिंग की कवरिंग आपको दी गई है और सॉफ्ट टच भी आपको इसमें दिया गया है आर्म रेस्ट की जगह। और नीचे की तरफ अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको सिंगल बॉटल होल्डर भी दोनों साइड्स में मिल जाएगा। सेकंड रो में नी रूम की कोई कमी नहीं है, लेकिन हेड रूम आपको थोड़ा सा कंजेस्टेड मिल जाएगा। सेकंड रो में आपको तीन एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाएंगे और एक आर्म रेस्ट भी आपको मिल जाएगा। ISOFIX child safety seat belt भी आपको इसमें मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं कंफर्ट फीचर्स के बारे में, जो कि है पीछे की तरफ भी आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं जिसमें आपको सिल्वर की फिनिशिंग दी गई है और इसी के नीचे आपको दो पोर्ट्स भी दिए गए हैं जो कि एक सी टाइप का है और एक यूएसबी पोर्ट है। फ्रंट सीट्स के पीछे आपको यहाँ पर मैगजीन होल्डर भी दिया गया है और ऊपर की तरफ अगर हम बात करें तो आपको हेलोजन लाइट्स मिल जाएंगी और दो हुक्स भी आपको मिल जाएंगे और ग्रैब हैंडल आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पर आपको बड़ी सी पैनोरामिक सनरूफ भी देखने को मिल जाएगी। और पीछे की तरफ आपको ऐसा कुछ डोर मिलने वाला है डुअल टोन फिनिशिंग के साथ। बात करें आगे की तो फ्रंट साइड में आपको क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं। डोर से शुरुआत करें तो आपको यहाँ पर भी एक स्पीकर और एक बॉटल होल्डर देखने को मिल जाएगा। आपको इसमें जो एमआईडी मिलेगी वो पूरी की पूरी आपको डिजिटल में मिलेगी, कोई एनालॉग का यूज़ नहीं है इसमें। यहाँ पर आपको हेडसअप डिस्प्ले भी दी गई है जो कि आपको ब्रीजा से कॉपी की हुई मिलेगी। यहाँ पर आपको वही ब्रीजा वाला टच स्क्रीन मिल जाएगा नौ इंचज़ वाला। और नीचे की तरफ आपको इसमें एसी वेंट्स दिए गए हैं विद पियानो ब्लैक फिनिशिंग के साथ और सर्कुलर शेप में आपको इसमें हैजार्ड बटन भी मिल जाएगा। उसके नीचे आपको एसी के कंट्रोल मिल जाएंगे जो कि पूरे ब्रीजा वाले हैं, जो कि ऑटोमेटिक रहने वाले हैं। उसके नीचे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ का बटन मिल जाएगा, 120 वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाएगा और यूएसबी पोर्ट मिल जाएगा। ऑटोमेटिक गियर बॉक्स और लीवर भी आपको मारुति सुजुकी ब्रीजा वाला ही मिलने वाला है। यहाँ पर आपको दो मोड्स मिलेंगे जो कि है ईवी मोड और ड्राइव मोड और फ्रंट टू सीट्स के वेंटिलेशन कंट्रोल आपको इसमें मिल जाएंगे। आगे बढ़ें तो यहाँ पर आपको दो कप होल्डर भी मिल जाएंगे, मैनुअल हैंड ब्रेक मिल जाएगी और यहाँ पर आपको चाबी भी दिख रही है जिसमें लॉक एंड अनलॉक बस दो ही बटन दिए गए हैं। एडजस्टेबल आर्मरेस्ट के नीचे आपको थोड़ी बहुत स्टोरेज भी देखने को मिल जाएगी। ग्लव बॉक्स इसका जो रहने वाला है वो बहुत बड़ा रहने वाला है, लेकिन कूल्ड आपको नहीं मिलेगा। ऊपर की तरफ आपको इसमें हेलोजन लाइट्स मिल जाएंगी जो कि कैबिन लाइट है और ऑटो डे एंड नाइट के फंक्शन के साथ आपको इसका आईआरवीएम मिलने वाला है। ऊपर की तरफ आपको बड़ी सी सनरूफ एक और बार दिखा देता हूँ। सीट्स भी आपको डुअल टोन कलर के साथ में मिलेगी और एकदम स्पोर्टी सा इसका डिज़ाइन रखा गया है।
और अगर आप पीछे से इंटीरियर देखेंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखने वाला है जिसमें सॉफ्ट टच भी आपको बहुत ज़्यादा जगहों पर देखने को मिलेगा। नाइट राइड करते वक्त आपको एम्बिएंट का पूरा लुत्फ़ मिलेगा। मुझे सबसे कमाल का फीचर इसका वेंटिलेशन सीट्स का लगा और आपको क्या लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। इस गाड़ी में आपको फोर बाई फोर की कैपेबिलिटी भी मिलेगी और दो मोड आपको मिलेंगे इसमें, स्नो एंड स्पोर्ट्स, और पुश स्टार्ट स्टॉप बटन भी आपको इसमें मिलेगा। 360 डिग्री कैमरा भी आपको इसमें मारुति सुजुकी ब्रीजा जैसा ही सेम मिलने वाला है। एचयूडी भी आपको इसमें सेम मिलने वाली है। वायरलेस चार्जिंग भी आपको इसमें मिलेगी और टच स्क्रीन आपको मैंने बता ही दी थी। सभी मेन फीचर्स मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इंजन ऑप्शन की बात करें तो जो हमें जानकारी मिली है वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। ये दो टाइप के इंजन ऑप्शन आपको इसमें मिलने वाले हैं। और कुछ कूल फीचर्स की बात करें तो यहाँ पर आपको फ़ोन कनेक्टेड टेक्नोलॉजी मिलेगी, जिसमें आप अपनी गाड़ी का इंजन ऑन ऑफ कर सकते हैं, अपनी गाड़ी के एसी को ऑन ऑफ कर सकते हैं अपने फ़ोन के सहायता से। यहाँ पर अगर हम सेफ्टी वाइज फीचर्स की बात करें तो आपको सिक्स एयरबैग्स इसमें मिल जाएंगे जो कि टॉप मॉडल में आपको मिलेंगे। बॉडी स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो इसमें इस गाड़ी में आपको एडवांस बॉडी स्ट्रक्चर मिल जाएगा। और फीचर्स की बात करें, vehicle stability control, A B S with E B D, hill hold with hill descent control आपको इसमें मिल जाएगा। और यहाँ पर हमारी जानकारी ख़त्म होती है। और अगर सेगमेंट की बात करें तो ये Kia seltos and Hyundai creta के सेगमेंट में लॉन्च की जाएगी, जिससे हमें पता चलता है कि इसका प्राइस भी कुछ 10 लाख से 18 लाख के बीच में होने वाला है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।